फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जानेंगे SBI YONO के ऑफर्स एंड रिवार्ड्स के बारे में, साथ ही थोड़ी SBI YONO ऐप के डिटेल के बारे में। तो सबसे पहले आप एसबीआई का योनो ऐप डाउनलोड कर लीजिए। योनो ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको जो है सो उसमें रजिस्ट्रेशन के लिए पूछा जाएगा। अगर आप पहले से यूज़र हैं योनो के तो लॉगिन कर लीजिए, अगर आप नहीं हैं तो वहाँ पे बताएगा आपको कि किस तरह से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस ऐसा है कि आप अपने एटीएम कार्ड से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, यानी एटीएम कार्ड डिटेल्स डाल करके आपका जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी आएगा, वहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। दूसरा जो तरीका है वो आपका अकाउंट नंबर डाल करके और आपके मोबाइल पे ओटीपी आएगा और पर्सनली आपको विज़िट करके ब्रांच में आपको एक्टिवेट करना पड़ेगा। तो ये दो तरीके हैं, S B I A T M के थ्रू और एस बी आई आपके अकाउंट नंबर के थ्रू। तो सबसे पहले योनो ऐप में जैसे ही आपने साइन अप कर लिया, उसके बाद आप लॉगिन करिए। लॉगिन करने के बाद जो है आपको यहाँ पे पूछेगा आपके मोबाइल पिन के बारे में। तो जैसे ही आप मोबाइल पिन देते हैं, देखिए सबसे पहले एम पिन जो है, मोबाइल पिन ये आपको सेलेक्ट कर लेना है उसी टाइम पे जिस टाइम पे आप साइन अप करते हैं वहाँ पूछेगा। यहाँ जैसे ही आप एम पिन देते हैं उसके बाद ये ऐप ओपन हो जाएगा। ऐप ओपन करके एम पिन डालने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हैं अकाउंट्स लिखा हुआ है। इस अकाउंट सेक्शन में जो है आपको अपने बैंक अकाउंट की डिटेल मिलेगी, पासबुक मिल जाएगी, डिजिटल पासबुक भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। व्यू बैलेंस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आपके बैंक अकाउंट की डिटेल मिलेगी, बैलेंस आप चेक सकते चेक कर सकते हैं। यहाँ योनो पे पे क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पे आप क्विक ट्रांसफ़र बैंक अकाउंट में कर सकते हैं। बैंक अकाउंट नंबर से दूसरे बैंक अकाउंट नंबर पे आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इससे आप भीम यूपीआई आईडी भी बना सकते हैं, जो भीम यूपीआई आईडी एसबीआई के योनो ऐप से बन जाएगी आपको, और भी डिजिटल पेमेंट ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। Quick payment SBI credit card की, prepaid mobile recharge, DTH recharge, bill payment कर सकते हैं। बैक जाएंगे हम लोग, उसके बाद देखेंगे हम लोग काफ़ी सारे डिपॉजिट्स आपने कर रखे होंगे तो ये डिपॉजिट्स पे मिलेगा। उसके बाद इन्वेस्टमेंट पे क्लिक करेंगे आप तो आप जो है शेयर बाज़ार के लिए ऑनलाइन demat account खोल सकते हैं एसबीआई की तरफ से। काफ़ी सारे online trading account, demat account इससे खोल सकते हैं। उसके बाद आप जो है सो लोन्स के लिए देख सकते हैं अपना योनो कैश पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ जो है एटीएम के विड्रॉवल के लिए विदाउट एटीएम भी आप विड्रॉ कर सकते हैं, वो भी आपको यहाँ पे सुविधा मिल जाएगी। सारा प्रोसेस इसमें लिखा हुआ है, वहाँ से आप देख सकते हैं। शॉप ऑर्डर भी कर सकते हैं आप। नीचे कार्ड्स जो है उस पर क्लिक करेंगे तो आप क्रेडिट कार्ड के बारे में अप्लाई कर सकते हैं, कौन सा क्रेडिट कार्ड आपके लिए सूटेबल है वो भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। Get a new SBI credit card पे जा कर के। उसके बाद जो है आप जो है ऑफ़र देख सकते हैं, इंश्योरेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। देखिए नीचे मेरा दिखा रहा है congratulation you are eligible for instant life cover up to two lakhs rupees, तो वो आप अप्लाई कर सकते हैं। आपको किसी तरह का इंश्योरेंस चाहिए तो बेस्ट ऑफर पे क्लिक करेंगे तो आपको ऑनलाइन कितने सारे ऑफर्स चल रहे हैं वो सारे डिटेल्स आपको मिल जाएंगे। इसमें SBI YONO की तरफ से भी कुछ ऑफर्स दिए जा रहे हैं, वो सारे ऑफर्स आपको यहाँ बेस्ट ऑफर्स में मिल जाएंगे। ऑनलाइन साइट्स या फिर ऑनलाइन शॉपिंग साइट्स जितने भी हैं उसमें यहाँ पे जा कर के आप चेक कर सकते हैं। काफ़ी सारे इसमें कैटलॉग बनाए हुए हैं कि किस एरिया में आपको चाहिए उस एरिया के बारे में आप देख सकते हैं कि ऑफ़र कौन सा चल रहा है।
अगर हम बात करें कि और भी ऑफर्स के बारे में तो आपको नीचे भी ये और भी ऑफ़र शो करते रहेंगे कि कौन कौन सा ऑफ़र चल रहा है। तो काफ़ी सारे डिटेल आपके एसबीआई बैंक अकाउंट के बारे में इसमें आपको मिल जाएगा। ये थ्री लाइन्स पे क्लिक करेंगे तो आप सारा चीज़ इधर भी देख सकते हैं। उसके बाद नीचे हम सबसे पहले चलेंगे कि एस बी I rewards के बारे में। जब भी आप क्रेडिट कार्ड या फिर आप डेबिट कार्ड से शॉपिंग करते हैं पीओएस मशीन पे पेमेंट करते हैं आप जब भी, या ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं आप अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट ये सब पे, कितने की भी परचेजिंग के लिए सॉफ्टवेयर जितना भी आप शॉपिंग करते हैं तो आपको जो है सो एक रिवॉर्ड मिलती है। मतलब हंड्रेड रुपीज़ में समझ लीजिए कि आपको एक रुपीज़ की ऑलमोस्ट रिवार्ड मिलती है फोर पॉइंट्स के रूप में। तो उसको वो रिवार्ड्स तो आपको मिलती है, लेकिन आप उसको किस तरह से रिडीम कर सकते हैं वो नीचे आपको मिलेगा। नीचे आप देख सकते हैं एस बी I rewards लिखा हुआ है ऐप के सबसे नीचे में, यहाँ क्लिक कीजिए। देखिए इस पर लिखा हुआ है you have eighty one points. पहले जितने भी मैंने पॉइंट्स अर्न कर रखे हैं वो कुछ इस तरह से है। फोर पॉइंट्स बराबर वन रुपीज़ है, फोर पॉइंट्स बराबर वन रुपीज़ है। कौन कब कब किस पॉइंट्स की एक्सपायरी डेट है वो भी आपको नीचे लिखी हुई मिलेगी। ये सारे पॉइंट्स जो है नीचे में डिटेल में दिया हुआ है कि कब कितना पॉइंट्स मैंने अर्न किया है ऑनलाइन शॉपिंग पेमेंट या फिर आप बिग बाज़ार से जो मैंने क्रेडिट कार्ड से पेमेंट किया उस पर। अब यहाँ सिंपली आपको रिडीम पे क्लिक करना है, जितने भी आपके पॉइंट्स हैं रिडीम पे क्लिक करिए, यहाँ एग्री कीजिए। आप यहाँ शॉपिंग ऊपर में देख सकते हैं काफ़ी सारे आइकन्स बने हुए हैं यहाँ पे। तो आप किस फॉर्म में आप इसको रिडीम करना चाहते हैं, बस बुकिंग करना चाहते हैं, D T H recharge, mobile recharge के फॉर्म में, या फिर आप अलग से फ़्लाइट टिकट बुकिंग कर सकते हैं अगर आपके पास ज़्यादा पॉइंट्स बचे हुए हैं तो। तो ये सारा चीज़ कर सकते हैं। अभी हम यहाँ पे चलेंगे गिफ्ट कार्ड के ऑप्शन पे। यहाँ पे ई गिफ्ट कार्ड को देखेंगे। ई गिफ्ट कार्ड करने के बाद हम लोग को दिखेगा काफ़ी सारे जो है ई गिफ्ट कार्ड अवेलेबल हैं। ये परचेस करने के बाद डायरेक्ट एक कोड आएगा आपके ईमेल पे, वो आप जो कोड आएगा वो आप डायरेक्टली बिग बाज़ार में जा कर के काउंटर पे शो करेंगे तो उससे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। क्रोमा के हैं, अमेज़न का ये गिफ्ट कार्ड है। ये गिफ्ट कार्ड जो है अमेज़न पे आप ऐड करके रख सकते हैं या शॉपिंग में यूज़ कर सकते हैं। फ्लिपकार्ट के भी उसी तरह से हैं, शॉपिंग में आपको डिस्काउंट मिल जाएगी जितने की रहेगी। काफ़ी सारे गिफ्ट कार्ड हैं, अगर मैं आपको दिखाता हूँ तो इतने सारे गिफ्ट कार्ड अवेलेबल हैं डिफरेंट डिफरेंट स्टोर्स के, तो आप इसको परचेस कर सकते हैं अपने अनुसार से। मेरे लिए जो सबसे काम का है वो है मेरा अमेज़न का और फ्लिपकार्ट का। तो मैं अभी अमेज़न का अगर देखता हूँ तो अमेज़न पे क्लिक करता हूँ। अमेज़न पे क्लिक करने के बाद मुझसे पूछा जाएगा कि कितने का आपका अमाउंट का आप गिफ्ट कार्ड खरीदना सकते हैं। तो मेरे पास अभी 81 बैलेंस है। 81 को मैं डिवाइड करूँगा फोर से, तो जो मेरा प्राइस आएगा उतना प्राइस का ही मैं यहाँ पे अमाउंट रिडीम कर सकता हूँ। तो उस अनुसार से मैं अपना यहाँ पे प्राइस डालूँगा।
तो 81 पॉइंट्स मेरे बचे हुए थे। मैं जैसे ही यहाँ अमाउंट डालता हूँ बगल में शो भी करेगा। सपोज that 22 डालता हूँ तो 88 पॉइंट लिखा रहा है, 21 डालता हूँ 84 पॉइंट्स दिखा रहा है, 20 डालता हूँ तो 80 पॉइंट दिखा रहा है। पॉइंट फाइव में डाल देता हूँ और उसके बाद मैं क्लिक करता हूँ accept e gift card voucher के बारे में। उसके बाद मैं यहाँ पे सिंपली सबमिट पे क्लिक करूँगा। सबमिट पे क्लिक करने के बाद बताएगा you can not redeem decimal. ठीक है, डेसिमल पॉइंट में मैं रिडीम नहीं कर सकता हूँ तो मैं ट्वेंटी रुपीज़ के ही कर सकता हूँ क्योंकि एटी वन पॉइंट्स ही मेरे अकाउंट में है। अभी मैं सबमिट कर देता हूँ।
तो आप प्रोसीड करने के बाद आपसे नाम और आपका ईमेल आईडी और आपका मोबाइल नंबर पूछा जाएगा। फिर जैसे ही आप वहाँ से प्रोसीड करते हैं तो आपको पेमेंट के लिए पूछा जाएगा। पेमेंट के लिए आपका मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। जैसे ही आप ओटीपी देते हैं, फिर ओटीपी डालने के बाद आपको प्रोसीड करना है।
तो जैसे ही मैंने ई कार्ड, ई गिफ्ट कार्ड को परचेस कर लिया, उसके बाद मेरे मोबाइल नंबर पे ये एसएमएस आएगा। एसएमएस के थ्रू मुझे ई गिफ्ट कार्ड दे दिया जाएगा और मेरे ईमेल पे भी आएगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने अमेज़न का ख़रीदा है, उसमें नंबर दिया हुआ है, पिन दिया हुआ है, एक्टिवेशन कोड दिया हुआ है। तो ये जो सेवन टू एच जी वाला है ये मेरे काम का है। यही जो है सो ट्वेंटी रुपीज़ का मेरा गिफ्ट कार्ड है। अब किस तरह से मैं इसको ऐड कर सकता हूँ, यूज़ कर सकता हूँ, वो मैं आपको दिखाता हूँ। उसके लिए मैं Amazon app पहले ओपन करता हूँ। Amazon app ओपन करने के बाद आपको Amazon app ओपन करने के बाद ये थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है आपको। उसके बाद अमेज़न पे पे जाना है। अमेज़न पे पे क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से गिफ्ट कार्ड पे ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पे आपको गिफ्ट कार्ड नंबर डालना है। ये गिफ्ट कार्ड जो नंबर है सेवन टू एच जे, इस तरह से आपको पूरा डाल देना है। यहाँ अपना गिफ्ट कार्ड नंबर यहाँ डाल करके जो आपको गिफ्ट कार्ड नंबर मैसेज से या ईमेल से रिसीव किया गया है, इस तरह के फॉर्म में है। जैसे एग्जांपल में आपको लिखा हुआ है, कुछ इस तरह से फॉर्म में मिलेगा। तो यहाँ उसको डालने के बाद ऐड टू पे बैलेंस पे क्लिक करना है आपको। ऐड टू पे बैलेंस पे क्लिक करेंगे आप तो आपका जो है यहाँ पे ऊपर में जो गिफ्ट एंड क्रेडिट बैलेंस है ये अपडेटेड बैलेंस हो जाएगा। ये मेरा पहले से है इसलिए हंड्रेड रुपीज़ दिखा रहा है। तो जैसे ही आप ऐड करेंगे तो यहाँ आपका जो है बैलेंस बदल जाएगा। जो न्यू बैलेंस ऐड करने के बाद होगा वो यहाँ शो करेगा। उसके बाद आप अमेज़न का बैलेंस अमेज़न Recharge में यूज़ कर सकते हैं, और भी शॉपिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, और भी चीज़ों के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो ये आपको सक्सेसफुली रिडीम हो जाएगा, मतलब कि आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप और भी डिटेल चाहते हैं तो हमारा अमेज़न का प्राइम वीडियोज़ जो डाला हुआ है वो आप देख सकते हैं। उसमें आपको काफ़ी डिटेल से मिल जाएगी कि किस तरह से Recharge कर सकते हैं और भी चीज़। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा आपको, तो वहाँ से आप डिटेल में वीडियो देख सकते हैं कि किस तरह से बैलेंस का यूज़ कर सकते हैं। जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि आप हमेशा SBI YONO की जो ऐप है वो गूगल प्ले स्टोर से ही डाउनलोड करें। गूगल प्ले स्टोर में भी आप यहाँ देख लीजिए, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से होनी चाहिए और आप ऑथेंटिक ऐप ही डाउनलोड करिए। इसके साथ ही आपके बैंक अकाउंट से जुड़े हुए किसी भी
डॉक्यूमेंट या इम्पोर्टेंट चीज़ के बारे में किसी को ना बताएं। खासकर एटीएम का नंबर, एटीएम का पिन या वन टाइम पासवर्ड यानी ओटीपी आप किसी के साथ शेयर ना करें। बैंक डिटेल किसी के साथ कभी भी शेयर ना करें, चाहे कोई भी हो। इसलिए आप हमेशा इस चीज़ में सेफ्टी बरतें। ऑथेंटिक ऐप डाउनलोड करें प्ले स्टोर से ही। प्ले स्टोर में भी आप देख लीजिए, किसी भी तरह की आपको अगर शक लगे कि मुझे कोई किसी तरह की प्रॉब्लम है तो आप जो है सबसे पहले अपने बैंक से कांटेक्ट करिए। आप स्टेट बैंक की ब्रांच को विजिट करिए, वहाँ से आप डिटेल ले लीजिए। कन्फ्यूज़न में मत रहिए। किसी पर्सन से आप कभी भी बात करें तो कभी भी अपने बैंक अकाउंट की कोई भी डिटेल आप किसी को ना दें। और आप अगर कन्फ्यूज़न में हैं तो बैंक आप विजिट कर लीजिए, वहाँ से आप सारा अपना डिटेल ले लीजिए। लेकिन किसी भी पर्सन को अपना OTP, ATM card number, bank details number किसी भी तरह की साझा ना करें। आपको अगर हमारा वीडियो ये ठीक लगता है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। अगर आपको और अच्छा लगता है इस तरह का वीडियो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। अभी के लिए thank you.